नमस्कार, मैं डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ आपका Sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। दिल्ली में वीकेंड कर्फ्यू हो गए हैं बंद। जी हाँ, no more weekend curfew in Delhi. साथ ही साथ ऑड इवन सिस्टम जो था, जिसके तहत दुकानें खोली जा रही थी, सम विषम सिस्टम, वह भी बंद कर दिया गया है। जी हाँ, वीकेंड कर्फ्यू भी करा दिया गया है बंद अब डिजास्टर मैनेजमेंट के द्वारा। और ऑड इवन जो, जो फॉर्मूला के अनुसार जो दुकानें खोली जा रही थी दिल्ली में कि एक दुकान इस दिन खुलेगी, दूसरी दुकान इस दिन खुलेगी, वह भी बंद हो गया है। तो मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ, अब भी थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो रिलीज़ करी थी जिसमें मैंने बताया था कि आज दिल्ली डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी यानी कि डीडीएमए की मीटिंग है, जिसमें इस बात पर फैसला लिया जाएगा कि स्कूल्स खोले जाएंगे या नहीं। तो फैसला हो गया है कि स्कूल्स तो फिलहाल अभी नहीं खोल रहे हैं। जो अगले हफ्ते मीटिंग होगी डीडीएमए की, उसमें इस बात पर फैसला लिया जाएगा। लेकिन फिलहाल के लिए वीकेंड कर्फ्यू हटा दिए गए हैं और ऑड इवन जो रूल था, एक ऑड इवन नियम था जिसकी तहत दुकानें खोली जा रही थी नेशनल कैपिटल में, वह भी हटा दिया गया है। लेकिन नाइट कर्फ्यू रहेगा, नाइट कर्फ्यू रहेगा, नाइट कर्फ्यू ऐसे ही रहेगा जैसे कि चल रहा है। आप सभी को बताना चाहूँगी कि डीडीएमए ने एक और फैसला लिया है कि जो अब शादी समारोह होंगे उसमें 200 तक लोग, 200 तक लोग उसमें अब उसमें शरीक हो सकते हैं, उसका हिस्सा बन सकते हैं। और जो बार्स और रेस्टोरेंट्स होंगे, यानी कि जो बार्स हैं और रेस्टोरेंट्स हैं, खाने पीने की जगहें, होटल्स वगैरह, वहाँ पर 50% सीटिंग कैपेसिटी से वह लोगों को बिठा सकते हैं, यानी कि जितनी सीट्स हैं उसके आधे पर वह लोगों को बिठा सकते हैं। लेकिन साथ ही डीडीएमए ने ये भी कहा कि जो कोविड प्रोटोकॉल्स हैं, जिसमें वेयरिंग ऑफ मास्क ज़रूरी होता है, मास्क का पहनना या फिर सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना, इन्हें स्ट्रिक्टली आपको इन्फोर्स करना पड़ेगा, उन्हें मानना ही ज़रूरी है। स्कूल्स की रही बात, जो कि मैं आपको अभी वीडियो भी लेकर आई थी कि हमारे दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री श्री मनीष सिसोदिया जी कह रहे हैं कि स्कूल्स खोली है, बहुत देर हो गई है, बच्चों का नुकसान हो रहा है। लेकिन डीडीएमए ने इस विषय पर अभी कोई फैसला नहीं लिया है। अगली जो मीटिंग होगी उस पर इसके, उसके, उसमें डिसाइड किया जाएगा कि स्कूल्स खुलेंगे या नहीं। लेकिन कहीं ना कहीं जो ट्रेडर्स की तरफ से, स्कूल्स की तरफ से और समाज के अन्य जो अलग-अलग महत्वपूर्ण हमारे हिस्से हैं, वह सब कह रहे थे कि कर्ब्स जो हैं, जो पाबंदियां लगी हुई हैं, प्लीज़ उन्हें कम करिए ताकि हमारे जो काम धंधे हैं, हमारे बिजनेसेस हैं, वह थोड़े से आगे बढ़े। और नेशनल कैपिटल में पिछले कुछ समय से केसेस में भी, जो कोरोना के केसेस हैं, उनमें भी गिरावट आई है। और कहीं ना कहीं सरकार का ये मानना था कि अब थोड़े से जो रिस्ट्रिक्शंस हैं, पाबंदियां हैं, उन्हें कम कर दिया जाए। तो मैं आप सभी को कहना चाहूँगी कि दिल्ली में वीकेंड कर्फ्यू हटा दिया गया है और इवन सिस्टम जो था दुकानों को खोलने का, वह भी बंद कर दिया गया है। रेस्टोरेंट बार्स अब खुल पाएंगे 50% सीटिंग कैपेसिटी के साथ। शादियों में 200 लोग शरीक हो पाएंगे, लेकिन स्कूल्स अभी नहीं खुल पाएंगे। इसका फैसला जब DDMA, Delhi disaster management authority की जब नेक्स्ट मीटिंग होगी तब उसमें इस संबंध में फैसला लिया जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ उस जानकारी से आपको लाभ हुआ होगा। मुझे डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।